मैं आपका पोस्टर लगा दूं और मैं तो अपने कार्यकर्ताओं से कहूँगा, हमारी ये साथी हैं, इनकी पोस्टर लगा दो, शायद ये भी कुछ बन जाए। पोस्टर लगने से कोई नहीं बनना है।
जी हां, सपा अध्यक्ष ने नसीहत अपने उन नेताओं और कार्यकर्ताओं को दी है जो akhilesh yadav को 2024 का भावी प्रधानमंत्री घोषित कर रहे हैं। दरअसल दो दिन पहले समाजवादी पार्टी दफ्तर के बाहर सपा प्रवक्ता फखरुल हसन चांद ने akhilesh yadav को जन्मदिन मुबारकबाद देने के लिए पोस्टर लगाया, लेकिन उनका पोस्टर जन्मदिन से नहीं इसलिए चर्चा में आ गया क्योंकि उसमें akhilesh yadav भावी प्रधानमंत्री लिखा था। पोस्टर लगने के बाद सियासी गलियारे में इस बात की चर्चा तेज हो गई कि क्या अब akhilesh yadav भी खुद को इंडिया के प्रमुख चेहरे में स्थान देने की योजना बना रहे हैं या फिर हाल ही में कांग्रेस से छिड़ी रार को लेकर वो कांग्रेस को दबाव में लाना चाहते हैं। हालांकि जब इसको लेकर akhilesh yadav से सवाल किया गया तो Akhilesh बोले, कोई पोस्टर लगाने से प्रधानमंत्री नहीं बनता। Akhilesh ने तंज कसते हुए कहा, अगर पोस्टर लगाने से कोई कुछ बनता है तो हमारे साथ खड़ी महिला का पोस्टर लगा दीजिए, शायद वो कुछ बन जाए।
आ, कोई भी लगा रहा है पोस्टर, आ, मैं आपका पोस्टर लगा दूं और मैं तो अपने कार्यकर्ताओं से कहूँगा, हमारी ये साथी हैं, इनकी पोस्टर लगा दो, शायद ये भी कुछ बन जाए। पोस्टर लगने से कोई नहीं बनना है। हाँ, अगर किसी की भावना है, किसी कार्यकर्ता ने लगाया है तो उसके सोचने और उसकी तरफ से ही बात है। आ, समाजवादियों का लक्ष्य ये है कि भारतीय जनता पार्टी को रोका जाए।
तो सुना आपने, akhilesh yadav के प्रधानमंत्री बनने के सवाल पर खुद Akhilesh ने जवाब दिया है कि वो सिर्फ भाजपा को हराने के लिए लड़ रहे हैं, कोई पोस्टर लगाने से प्रधानमंत्री नहीं बनता। फिलहाल Akhilesh के शब्दों में समर्थकों की भावना का सम्मान दिखा। आपको बता दें कि अभी हाल ही में सपा में लौटे फायर ब्रांड राम लौटन निषाद ने akhilesh yadav को प्रधानमंत्री बनाने की हुंकार भरी थी। राम लौटन निषाद ने देवगौड़ा का उदाहरण देते हुए कहा था कि अगर वह कम सीटों के साथ प्रधानमंत्री बन सकते हैं तो Akhilesh भी बन सकते हैं। दरअसल akhilesh yadav को प्रधानमंत्री बनाने का मुद्दा सबसे पहले सपा प्रवक्ता जूही सिंह के बयान से उठा था। हालांकि तब भी akhilesh yadav ने सफाई दी थी और अब भी सफाई देते हुए कहा है कि समर्थकों के सपने का सम्मान, लेकिन उनका ऐसा कोई सपना नहीं। हालांकि आपको बता दें कि सियासत का ये सिंपल फॉर्मूला रहा है कि अपनी बात कार्यकर्ताओं से कहलवाकर सामने वाली पार्टी और नेताओं पर दबाव बना दो। फिलहाल अंदर की कहानी क्या है, इसे 2024 का शंखनाद तय कर देगा। Bureau report, NTTV BHARAT.